नमस्ते दर्शकों, मैं मलिका सुभाशीष एक बार फिर स्वागत करती हूँ आपके अपने कार्यक्रम डॉक्टर्स स्पीक में। दोस्तों, आशा करती हूँ आप सब खुश होंगे, स्वस्थ होंगे और इसी आशा के साथ शुरू करते हैं आज का कार्यक्रम। आज के कार्यक्रम का विषय है कोरोना काल में सोनोग्राफी से संबंधित सामान्य जानकारी। दोस्तों, सोनोग्राफी एक ऐसी जांच है जिसकी ज़रूरत हम सबको कभी ना कभी हमारे जीवन में पड़ती है। खास तौर पर प्रेगनेंसी के दौरान महिलाओं के स्वास्थ्य को जांचने के लिए ये एक अहम जांच है। इसी विषय पे आप सबके मन के सवालों को लेकर और ज़्यादा जानकारी देने हमारे साथ स्टूडियो में आज मौजूद हैं डॉक्टर रंजना अग्रवाल। आपका बहुत-बहुत स्वागत है रंजना जी।
नमस्कार।
आ, आज हम आपसे सबसे पहले ये जानना चाहेंगे कि रेडियोलॉजी क्या होता है और ये कितने तरह की होती है?
रेडियोलॉजी मेडिसिन की एक ऐसी ब्रांच है जिसमें हम पेशेंट की मशीन के द्वारा इमेजेस एक्वायर करते हैं और फिर उनको स्टडी करके हम पेशेंट के अंदर होने वाली बीमारियों के बारे में पता करते हैं।
जी।
रेडियोलॉजी मोटे तौर पर दो भाग में डिवाइड की जा सकती है। एक में हम आयोनाइजिंग रेडिएशन यूज़ करते हैं, जैसे कि x ray, CT scan, mammography, fluoroscopy, DSA, इस डेक्सा। इसमें क्या होता है कि हम बॉडी के अंदर आयोनाइजिंग रेडिएशन यूज़ करते हैं और उस उनसे इमेजेस एक्वायर करते हैं और उससे हम बीमारी के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं।
जी।
ये हमारे बॉडी के लिए थोड़ी हार्मफुल हो सकती हैं, वो भी अगर बहुत ज़्यादा मात्रा में यूज़ की जाए तो।
जी।
और डायग्नोस्टिक पर्पज़ से यूज़ करने में इनसे हमें बहुत ज़्यादा भी आ, हाँ नुकसान नहीं होता है।
नुकसान नहीं, नहीं होता।
दूसरी प्रकार की जो मोडालिटी है वो उसमें नॉन आयोनाइजिंग रेडिएशंस हम यूज़ करते हैं, जैसे कि अल्ट्रासाउंड। इसमें सोन अल्ट्रासोनोग्राफी, इसको अल्ट्रासोनोग्राफी और सोनोग्राफी दोनों बोलते हैं और इसमें हम अल्ट्रासाउंड वेव्स का उपयोग करते हैं। दूसरी है एमआरआई, इसमें हम मैग्नेटिक रेजोनेंस का उपयोग करते हैं और ये भी हमारे बॉडी के लिए हार्मफुल नहीं है।
अ, मैम, जैसे कोविड का समय चल रहा है अभी, लोग घबराते हैं घर से निकलने में, तो ऐसे में जो कोविड पेशेंट्स हैं उन्हें अगर सोनोग्राफी करवानी है तो वो करवा सकते हैं?
अगर आपको कोई गंभीर समस्या नहीं है तो आप सोनोग्राफी के लिए थोड़ा वेट कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको अचानक पेट में बहुत दर्द हो रहा है या कोई ऐसी प्रॉब्लम है जिसमें कि इमीडिएटली एक्शन लेने की आवश्यकता है, तभी आप सोनोग्राफी कराइए और आपको आप डॉक्टर को इन्फॉर्म कीजिए कि आप कोरोना पॉजिटिव हैं, जिससे कि वो भी प्रॉपर प्रिकॉशंस ले सके, आपको एक स्पेसिफिक टाइम दे सके जिसमें कि वो प्रॉपर तैयारी के साथ आपकी जांच करे और अन्य मरीजों को ना बुलाए।
जी। अ, अब जब बात सेफ्टी की है वो भी कोविड से, तो मैं जानना चाहूँगी आपने ये पिछले दो साल में अपने आप को कैसे सुरक्षित रखा कोविड से? पेशेंट्स को देखते वक्त आपने क्या सावधानियाँ रखी?
इसकी तैयारी और अंदर और बाहर दोनों से की जाती है। जैसे अंदर से हम ऐसे तैयारी कर सकते हैं, हम हेल्थी डाइट लें, हम एक्सरसाइज करें और बाहर से हम मा, प्रॉपर मास्क का उपयोग करें।
जी।
घर से बाहर निकलते समय हमेशा मास्क लगाए रखें, लोगों से एक निश्चित दूरी बनाए रखें, प्रॉपरली हैंड्स को सैनिटाइज़ करते रहें बस इतना ध्यान रखने से बचाव हो जाता है। इन डेढ़ सालों में मुझे कभी भी कोरोना का कोई प्रभाव नहीं पड़ा।
मैम, सोनोग्राफी कितने तरह की होती है?
सोनोग्राफी बेसिकली एक टू डी सोनोग्राफी होती है, एक three D four D sonography होती है, एक कलर डॉपलर होती है। इस प्रकार से और जैसे जैसे हमारे बॉडी के पार्ट्स होते हैं उनके लिए अलग अलग टाइप की सोनोग्राफी यूज़ होती है।
अ, वैसे अभी आपने बताया कि ये इतनी हार्मफुल नहीं होती, फिर भी एक लोगों में एक मिथ है कि इनमें क्योंकि रेडिएशंस हमारी बॉडी के अंदर जाते हैं तो ये हमारे बॉडी के कुछ हिस्सों को हार्म कर सकती है, स्पेशली जब प्रेग्नेंट वुमेन जो होते हैं उनके लिए बोलते हैं कि कहीं उन बच्चों को जो गर्भ के अंदर हैं उन्हें कोई नुकसान पहुंचा दे या वो महिलाओं को ये कोई नुकसान पहुंचाए, तो अ, ऐसा है होता है?
जैसा कि मैंने पहले बताया था कि सोनोग्राफी है वो नॉन रेडिएशन बेस्ड है, तो इससे बच्चे को या माँ को कोई भी हानि नहीं होती है।
जी।
ये तो ह्यूमन काइंड के लिए एक वरदान की तरह है कि आप बिना मरीज को नुकसान पहुँचाए, बिना एक ड्रॉप ऑफ ब्लड निकाले आप उसके अंदर की बीमारी का पता लगा सकते हो और समय पर उसका इलाज कर सकते हो।
किन किन बीमारियों में सोनोग्राफी कराई जाती है?
सोनोग्राफी हमारे बॉडी में सिर से लेके पैर तक आप कहीं का भी आप करा सकते हैं। जैसे कि छोटे बच्चों में तो इवन ब्रेन की भी सोनोग्राफी कराई जाती है।
अच्छा।
जैसे छोटे बच्चे होते हैं तो उनकी हम ब्रेन की भी सोनोग्राफी करते हैं और आइज़ की भी सोनोग्राफी होती है, जिससे हम अगर आँख का जो पर्दा है वो डिटैच हो गया है या आइज़ में ब्लीडिंग हो गई है उसको देखने के लिए सोनोग्राफी करते हैं। फिर नीचे आएंगे तो नेक में थायराइड एनलार्ज हो गया है, थायराइड में कोई गठान है या गले में कहीं और गठान है, उसकी भी सोनोग्राफी करते हैं।
जी।
ब्रेस्ट की भी सोनोग्राफी होती है, आजकल ब्रेस्ट कैंसर के केसेस काफ़ी देखने में आ रहे हैं, उसकी भी सोनोग्राफी की जाती है। उसके बाद पेट के अंदर जो बीमारियां होती हैं जैसे कि पथरी, गर्भाशय में गांठ और किडनी के स्टोन्स, गॉल ब्लैडर के स्टोन्स, पैनक्रियास में गांठ, इन सब के लिए भी सोनोग्राफी का यूज़ होता है। और गर्भ में पल रहे बच्चे के विकास और उसके ब्लड फ्लो को देखने के लिए भी सोनोग्राफी का उपयोग होता है। आजकल तो मस्कुलोस्केलेटल सोनोग्राफी भी काफ़ी यूज़ में आ रही है, जैसे कि आर्थराइटिस वगैरह में हम लोग चेंजेस देखने के लिए हम लोग सोनोग्राफी का उपयोग करते हैं।
जी। मैम, सोनोग्राफी और एक्सरे में क्या डिफरेंस होता है?
सोनोग्राफी जो है सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बात है कि सोनोग्राफी एक non ionizing radiation based machine है। इसमें हम एक्सरे में क्या होता है कि हम बॉडी के जो बोन्स हैं, बोन्स की जानकारी पता प्राप्त करते हैं मेनली, और या फिर वो एरियाज जहाँ पे एयर होती है जैसे कि लंग्स, उसकी हाँ लंग्स की स्थिति देखने के लिए उनके अंदर निमोनिया तो नहीं हो गया है और कोई आ, कैंसर की शिकायत तो नहीं है, उसको देखने के लिए हम लोग एक्सरे का उपयोग करते हैं।
जी। जी। जी।
बोन्स में ट्यूमर तो नहीं हो गया है, फ्रैक्चर तो नहीं हो गया है, उसको देखने के लिए यूज़ करते हैं। और अल्ट्रासाउंड जो है वो एयर को और बोन्स को दोनों को ही पेनिट्रेट नहीं कर सकती है।
अच्छा।
तो अल्ट्रासाउंड हम लोग बेसिकली पेट की बीमारियों के लिए और वो सॉलिड ऑर्गन्स जिनमें कि एयर नहीं होती है, उनकी जांच के लिए उपयोग करते हैं।
जी, उसमें के लिए करते हैं। अ, सरकार बहुत कोशिश करती है कि जेंडर इक्वालिटी की बात हो, लोग जो मतलब ये पुराने समय में भी होता था, अब भी होता होगा कि लोग जानना चाहते हैं कि माँ के पेट में जो बच्चा है वो लड़का है या लड़की है। तो सोनोग्राफी, क्योंकि आपके पास ऐसे पे, पेशेंट्स आते होंगे तो आप पर कभी ऐसा दबाव बना कि वो आपसे पूछ रहे हों कि पेट में
दबाव तो नहीं, लेकिन बहुत सारे लोग रिक्वेस्ट ज़रूर करते हैं कि हमें बता दीजिए। आजकल तो नया तरीका आ गया है, हमें बच्चे के लिए कपड़े खरीदने हैं, पिंक खरीदें या ब्लू खरीदें, या फिर हमारे कोई लड़ हमारे घर में कोई लड़की नहीं है, आप बता दीजिए अंदर लड़की है कि लड़का है, हम लोग बहुत खुश होंगे। इस तरीके से वो लोग हमें आ, मतलब पूछने की कोशिश करते हैं।
पूछने की कोशिश कर तो आप उन्हें कैसे टैकल करती हैं, उन्हें क्या बोलते हैं आप?
हम उन्हें कहते हैं कि पहली बात तो कि आजकल मशीनें ऐसी आनी बंद हो गई हैं जिनमें कि सोनोग्राफी से पता लगाया जा सके कि मेल है कि फीमेल है, और उन्हें समझाने की भी कोशिश करते हैं कि अगर आपके यहाँ माँ नहीं होती तो आज आप कहाँ से पैदा होते हैं।
बिल्कुल।
स्त्री जीवन का आधार है, अगर आधार ही नहीं होगा तो बिल्डिंग कहाँ खड़ी होगी।
अ, जैसे कई बार कोई क्रिटिकल सिचुएशन हो या कोई कॉम्प्लिकेशंस होती हैं, तो उस समय आप पेशेंट्स को कैसे बताते हैं कि ये दिक्कत है, आपकी रिपोर्ट में ये आया है? मतलब एक पेशेंट्स को भी लेके डर होता होगा ना, क्योंकि इमोशनली क्या पता वो इंसान कितना स्ट्रांग हो, तो आप उस समय कैसे उस सिचुएशन से डील करते हैं?
हम उन्हें बोलते हैं कि हमें आपके बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त करनी है, आप अपने रिलेटिव्स को बुला दीजिए। फिर उनके रिलेटिव को हम बताते हैं कि इनकी स्थिति ऐसी है। उसके बाद में उनसे पूछते हैं कि पेशेंट को इन्फॉर्म करना है या नहीं करना है। अगर वो इन्फॉर्म करने बोलते हैं तो हम इन्फॉर्म कर देते हैं और मना हाँ हाँ डिसाइड करते हैं।
जी। फिर उनसे बात कर कर ही आप पेशेंट से डायरेक्टली बात। हर तरह की सोनोग्राफी के लिए खाली पेट होना बहुत ज़रूरी है?
नहीं नहीं, जैसे गर्भाशय की सोनोग्राफी और किडनी में पथरी है उसकी सोनोग्राफी, या फिर गर्भ में पल रहे शिशु की जांच जैसे कि प्रेगनेंसी की सोनोग्राफी में, इवन ब्रेस्ट की सोनोग्राफी, थायराइड की सोनोग्राफी, इन सब में खाली पेट रहने की आवश्यकता नहीं है। खाली पेट सिर्फ और सिर्फ लिवर और गॉल ब्लैडर की सोनोग्राफी के लिए हम लोग बुलाते हैं।
प्रेग्नेंट वुमेन को कितनी बार और कब-कब सोनोग्राफी करवानी चाहिए?
प्रेग्नेंट वुमन को फर्स्ट सोनोग्राफी करानी चाहिए सिक्स टू एट वीक्स में, मतलब पीरियड मिस होने के एक हफ्ते बाद के एक हफ्ते बाद वो सोनोग्राफी करा सकती है। इसमें हम ये पता लगाते हैं कि बच्चा गर्भ में है कि बाहर है। कई बार क्या होता है कि बच्चा गर्भ में ना होके बाहर होता है और वो प्रेगनेंसी सर्वाइव नहीं कर पाती है, वो रप्चर हो जाती है और पेशेंट की कंडीशन ख़राब हो जाती है, जिसको हम एक्टोपिक प्रेगनेंसी बोलते हैं।
ओके।
तो ये पता लगाना बहुत ज़रूरी है कि जो प्रेगनेंसी है वो गर्भ के अंदर ही है।
हम्म।
दूसरी सोनोग्राफी हम लोग कराते हैं जिसको हम डेटिंग स्कैन बोलते हैं, वो आ, हम लोग एट टू टेन वीक्स में करते हैं। उसमें बच्चे की एग्जैक्ट डेट क्या होगी डिलीवरी की और उसकी धड़कन के बारे में जांच करते हैं। उसके बाद 11 टू 14 वीक्स में एक एंटी स्कैन किया जाता है। एंटी स्कैन का मतलब होता है न्यूकल ट्रांसल्यूसेंसी स्कैन। इसमें हम बच्चे की नेज़ल बोन देखते हैं, नाक की हड्डी बन रही है कि नहीं, और उसकी नेक के पीछे की स्किन की थिकनेस देखते हैं।
जी।
कुछ अनुवांशिक बीमारियों में ये पाया गया है कि स्किन की थिकनेस बढ़ जाती है और नेज़ल बोन एब्सेंट होती है। ऐसी अनुवांशिक बीमारियों के बारे में हमें पता चल जाता है। कभी-कभी क्या होता है कि बच्चे का हेड ही नहीं बनता, जिसको हम एनेनकेफेली बोलते हैं, वो भी पता चल जाती है 11 टू 14 वीक्स में। बच्चे का हार्ट ठीक से काम कर रहा है कि नहीं, वो बॉडी के बाहर तो नहीं है, जिसको हम एक्टोपिया कार्डिस बोलते हैं, या उसके लिम्ब में कोई डिफेक्ट है, जैसे एक हाथ या पैर बना ही नहीं। ऐसी बहुत सारी बीमारियां हैं जिनके बारे में हम 11 टू 14 वीक्स में पता कर सकते हैं। उसके बाद आता है 18 टू 20 वीक्स का स्कैन।
जी।
वो एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट स्कैन है जो किसी भी गर्भवती स्त्री को मिस नहीं करना चाहिए। इसमें हम बच्चे की सिर से लेके पैर तक जितनी भी ऑर्गन्स होते हैं उनको देख सकते हैं, जैसे कि ब्रेन का डेवलपमेंट उस समय के अनु, अनुसार ठीक से हुआ है कि नहीं हुआ है, हार्ट ठीक से बना है कि नहीं, किडनीज बनी है कि नहीं, लिवर कैसा है, उसके फिंगर्स कैसे हैं, उसका स्पाइन में कोई डिफेक्ट तो नहीं है और उसको कोई अनुवांशिक बीमारियां तो नहीं हैं, ये सब हम उसमें देखते हैं।
तो मतलब तीनों स्टेज में सोनोग्राफी करवाना बहुत ज़रूरी होता है बच्चे और महिला दोनों के लिए ही।
और एक चौथी सोनोग्राफी होती है जो हम लोग 28 वीक्स के बाद करते हैं, उसको कलर डॉपलर सोनोग्राफी बोलते हैं। कलर डॉपलर में हम बच्चे को मिलने वाले ब्लड फ्लो के बारे में देखते हैं। अगर उसको ब्लड फ्लो प्रॉपर मिल रहा है तो उसकी ग्रोथ अच्छी होगी, उसकी पोजीशन देखते हैं, उसका वेट देखते हैं, उसके चारों ओर जो फ्लूइड होता है वो देखते हैं।
जी।
अगर ये सब ठीक है तो हम उसको हमें उसे सप्लीमेंट देने की आवश्यकता नहीं होती।
कलर सोनोग्राफी भी, कलर डॉपलर और कलर सोनोग्राफी दोनों सेम होता है?
कलर सोनोग्राफी जैसी कोई चीज़ नहीं होती है, ये बेसिकली कलर डॉपलर होता है। जैसे सोनोग्राफी में हम ऑर्गन्स की मॉर्फोलॉजी देखते हैं, उनकी संरचना देखते हैं। कलर डॉपलर में हम उन ऑर्गन्स का ब्लड फ्लो देखते हैं, जैसे कि किडनी है, किडनी में किडनी को आपने देख लिया, उसमें स्टोन्स तो नहीं है, उसमें कोई गठान तो नहीं है, लेकिन अगर हमें ये देखना है कि उसको प्रॉपर ब्लड फ्लो मिल रहा है कि नहीं, तो उसके लिए हम कलर डॉपलर करते हैं, जिससे हम ब्लड वेसल्स देख रहे हैं कि ब्लड वेसल्स उसके हर सिरे तक पहुंच रहे हैं कि नहीं और उनका वेलोसिटी वगैरह कितना है।
मैम रेडियोलॉजी में इतने अलग अलग तरह की जांच होती है तो मतलब अ, हम हमें कैसे समझ में आता है कि हमें किस चीज़ के लिए एक्सरे करवाना चाहिए, कब सोनोग्राफी की ज़रूरत है, कब एमआरआई की ज़रूरत है, डॉक्टर्स हमें कब क्यों प्रिस्क्राइब करते हैं, उसका एक बेसिक अगर आप बता दें।
जैसे हमारे बॉडी में डिफरेंट डिफरेंट टिश्यूज़ हैं तो उनके लिए हमारी जांचें भी डिफरेंट डिफरेंट हैं।
जी।
जैसे कि आपको चेस्ट में प्रॉब्लम है तो आपका एक्सरे होगा और सीटी स्कैन होगा।
जी।
जैसे पेट में दर्द है तो आपका सोनोग्राफी होगा और सोनोग्राफी में अगर कुछ डाउट रहता है तो सीटी स्कैन या एमआरआई होगा। वो सब हम लोग डिसाइड कर सकते हैं अगर आपका प्रॉब्लम आप हमें अच्छे से बताएं तो।
सोनोग्राफी बाकी सब में सबसे ज़्यादा करी जाने वाली जांच है इन सब के हिसाब से?
हाँ, ये मोस्ट प्रेफर्ड मोडालिटी है। जहाँ हम सोनोग्राफी कर सकते हैं वहाँ हम सोनोग्राफी ही करते हैं। फर्स्ट ये कि ये चीप है, सेकंड ये हार्मलेस है और तीसरा ये कि ये डायनेमिक है, आप रियल टाइम उसको देख सकते हो।
जी।
आप करते समय आप कोई प्रोसीजर भी कर सकते हो। जैसे कि आप आपको पता चला कि आपके लीवर में गठान है, लेकिन वो गठान कैंसर की है कि कैंसर की नहीं है, इसके लिए आप उससे एफ एन ए सी ले सकते हो, बायोप्सी ले सकते हो।
जी।
इसीलिए ये बहुआयामी है। सोनोग्राफी हाँ, सबसे ज़्यादा पॉपुलर है।
इसलिए सबसे ज़्यादा प्रेफर करी जाती है।
हाँ,
अम, कोरोना के समय अभी जितनी आरटीपीसीआर की लोग टेस्टिंग नहीं करवा रहे हैं, उससे ज़्यादा आजकल ये हो गया है कि सब सिटी स्कैन करवाते हैं कि अरे मेरे लंग्स में इन्फेक्शन है कि नहीं। तो मतलब पिछले कुछ टाइम में जितना लोगों ने सिटी स्कैन नहीं करवाया होगा, शायद वो अभी दो साल में, शायद इसी वेव में, सेकेंड वेव में ही लोगों ने उतना ज़्यादा सिटी स्कैन करवा लिया है। तो ये कितना हार्मफुल है और ये कितना यूज़फुल है करवाना?
पहली बात तो ये कि R T P C R report positive आने के सात दिन बाद ही हमें सीटी स्कैन कराना चाहिए। अगर आप उससे पहले सीटी स्कैन करा रहे हैं तो उसमें बीमारी नेचुरली कम ही आएगी, तो इससे आप बीमारी की सीवियरिटी का अंदाज़ नहीं लगा सकते। और फिर आप रिपीट कराएंगे तो आपको लगेगा कि आपकी बीमारी बढ़ गई है। तो इससे हमारे हमारी एंग्जाइटी भी बढ़ती है कि हमारी बीमारी बढ़ क्यों रही है ट्रीटमेंट लेने के बाद भी।
जी।
और लेकिन और जैसे पहले ज़माने के सीटी स्कैन होते थे उनमें ना रेडिएशन बहुत ज़्यादा होता था। आजकल हेलिकल सीटी यूज़ होता है जिसको हम एच आर सीटी बोलते हैं, उसमें रेडिएशन काफ़ी हद तक कम हो गया है।
फिर भी ये अभी न्यूज़ में भी जैसे बहुत चला कि सिटी स्कैन करवाना हार्मफुल है, नहीं करवाना चाहिए।
एक्चुअली ये एक इक्विलिब्रियम है कि आप अगर आपको लगता है कि आपको बीमारी को जानना ज़्यादा ज़रूरी है और अगर आप उस आप उसकी सीवियरिटी का पता नहीं लगा सकते बिना सीटी स्कैन कराए, इलाज को आप डिसाइड नहीं कर सकते, तब तो आपको सीटी स्कैन कराना ही पड़ेगा।
जी।
उसके बेनिफिट्स कहीं ज़्यादा हैं नुकसान से।
अ, पिछले कुछ सालों में या बी पिछले 20-25 सालों में आपने इस फील्ड में सोनोग्राफी की, रेडियोलॉजी की फील्ड में क्या-क्या एडवांसमेंट देखे, क्या बदलाव आपके नज़र में आए?
पहले सिर्फ टू डी सोनोग्राफी होती थी और उसमें आ, आ, उसका रेजोल्यूशन भी इतना अच्छा नहीं था। धीरे धीरे इसमें और एडवांसमेंट आया और अच्छी अच्छी मशीनें आने लगी और अच्छे अच्छे उसके प्रोब्स बनने लग गए और उसके बाद थ्री डी और फोर डी सोनोग्राफी आई, कलर डॉपलर आया और आजकल इलास्टोग्राफी भी आती है।
जी।
और आजकल बहुत सारी इंटरनेशनल प्रोसीजर्स भी हम लोग उसमें करने लगे हैं, जैसे बायोप्सी, एफ एन ए सी। कई बार लिवर के अंदर मवाद बन जाता है तो हम उसमें पिगटेल डाल देते हैं, उससे धीरे धीरे ड्रेन हो जाता है।
आप इत, मेडिकल की स्ट्रीम में इतनी अलग अलग स्पेसिफिकेशंस हैं, तो आपने कैसे चूज़ किया कि आपको रेडियोलॉजी में जाना है या आपका इंटरेस्ट इस फील्ड में है?
जब मैं एमबीबीएस कर रही थी तो जब मैं मेडिसिन पढ़ती थी तो मुझे वो भी अच्छा लगता था, गायनी पढ़ती थी वो भी बहुत अच्छा लगता था। तो मुझे ऐसा लगता था कि अगर मैंने एक एक फ़ील्ड को चूज़ कर लिया तो मैं दूसरे के बारे में मेरी जानकारी बड़ी सीमित सी रह जाएगी।
जी।
और मैं ऐसा नहीं चाहती थी, इसलिए मैंने सोचा कि मैं रेडियोलॉजी लेती हूँ जिसमें मैं सबके बारे में अपडेटेड रहूँ। और दूसरा, जब हम एमबीबीएस करते हैं तो रेडियोलॉजी के बारे में उतना नहीं पढ़ते हैं, तो मुझे बड़ी क्यूरियोसिटी रहती थी कि सोनोग्राफी में कैसे पता चलता है, एमआरआई में कैसे पता चलता है, ये सब।
तो वो जिज्ञासा के कारण आपने फाइनली रेडियोलॉजी चूज़ कर ली।
हाँ।
आप हमारे दर्शकों को क्या संदेश देना चाहेंगे, क्या मैसेज आप उन्हें देना चाहेंगे?
अ, मैं अपने दर्शकों से ये निवेदन करना चाहूँगी कि आप जब भी सोनोग्राफी कराने जाएँ तो आप प्रायर अपॉइंटमेंट लेके जाएँ और अपॉइंटमेंट लेते समय पूछें कि आपको खाली पेट आना है क्या या फिर पानी पी के आना है, और निर्धारित समय पर पहुँच के अपनी एंट्री करा के गाड़ी में बैठ के वेट करें, जिससे कि आपका और लोगों से कांटेक्ट ना हो।
ना हो।
और अपना पानी साथ लेके जाएं, साथ में एक कॉटन का दुपट्टा या पतला सा गमछा लेके जाएं जिसको बिछा के आप लेट सकें, वो आपकी सेफ्टी के लिए है, उसको अवॉइड भी कर सकते हैं। और एक महत्वपूर्ण बात मैं ये कहना चाहूँगी कि आपको जो भी पूछना है वो डॉक्टर से पूछें, वहाँ स्टाफ से ना पूछें। कई बार क्या मैंने देखा है कि चैम्बर से निकल के जो पेशेंट होते हैं वो स्टाफ से भी पूछते हैं बीमारी के बारे में, उसके इलाज के बारे में, गार्ड से भी पूछते हैं। तो आपको ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि उनको उसके बारे में नहीं मालूम है।
जानकारी नहीं होती है। मैम, जैसे आपके पास रिपोर्ट आती है, आप आप सोनोग्राफी की रिपोर्ट देखते हैं, उसके बाद आप पेशेंट्स को जो भी स्पेशलिस्ट है, जैसे कोई प्रेग्नेंट वुमेन है, तो आप उनको सीधा गायनेक के पास जाके अपनी रिपोर्ट दिखाने बोलते हैं कि आप डॉक्टर से कोऑर्डिनेट करके फाइनल वर्डिक्ट देते हैं पेशेंट्स को?
नहीं, मैं उनको रिपोर्ट दे देती हूँ और उनको बोलती हूँ कि आप डॉक्टर को जाके दिखा दीजिए, अगर उन्हें कोई मुझसे पूछना होगा तो वो पूछ लेंगे, उसमें नंबर रहता है।
दर्शकों, मैं आशा करती हूँ कि आज के कार्यक्रम में आपकी भी कई आपके भी कई सवालों का जवाब आपको मिला होगा। सोनोग्राफी कितनी ज़रूरी है, कब कब करवानी चाहिए और साथ में कोविड के समय हमें कौन सी कौन सी सावधानियां रखते हुए सोनोग्राफी करवाने या वैसे भी घर से निकलना चाहिए, उसकी भी जानकारी आज हमें रंजना जी ने दी है। ऐसे ही और अच्छे विषय के साथ एक बार फिर हम आपके सामने आएंगे। तब तक के लिए दीजिए हमें इजाज़त। नमस्ते।
नमस्कार।